हेलो दोस्तों, नमस्कार। कैसे हैं आप सभी लोग? स्वागत है आपका अपने यूट्यूब चैनल ON PADHAI पर। दोस्तों, आज हम आप लोगों के सामने संविधान की प्रस्तावना से कुछ महत्वपूर्ण प्रश्नों को लेकर आए हैं और इस पर चर्चा किया जाएगा। चलिए देखते हैं। पहला प्रश्न हमारा है दोस्तों, पहला प्रश्न हमारा है कि भारतीय संविधान की आत्मा किसे कहा जाता है? तो चार विकल्प आपके सामने दोस्तों कि प्रस्तावना, मूल अधिकार, नीति निर्देशक तत्व या इनमें से कोई नहीं। तो दोस्तों इसका सही आंसर हो जाएगा कि भारतीय संविधान की आत्मा किसे कहा जाता है, तो वो है प्रस्तावना। चलिए बहुत सही, आगे बढ़ते हैं। अगला प्रश्न है कि समवर्ती सूची किस देश के संविधान से लिया गया है? अगला प्रश्न है दोस्तों कि समवर्ती सूची किस देश के संविधान से लिया गया है? तो अगला प्रश्न हमारा आ, उसका उत्तर हो जाएगा ऑस्ट्रेलिया। समवर्ती सूची जो है दोस्तों ऑस्ट्रेलिया के संविधान से लिया गया है। चलिए दोस्तों आगे बढ़ते हैं। अगला प्रश्न हमारा है कि संविधान निर्माताओं ने किस पर विशेष ध्यान दिया था? संविधान निर्माताओं ने किस पर विशेष ध्यान दिया था? तो चार विकल्प आपके सामने, प्रस्तावना पर, मूल कर्तव्य पर, मौलिक अधिकार पर या नीति निर्देशक तत्व पर। तो हमारा सही उत्तर जो हो जाएगा वह हो जाएगा प्रस्तावना पर। हमारा सही उत्तर क्या हो जाएगा दोस्तों? प्रस्तावना। चलिए आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। अगला प्रश्न हमारा है कि भारत में जनप्रिय संप्रभुता है क्योंकि भारत के संविधान की प्रस्तावना शुरू होती है इन शब्दों से। भारत की जो उद्देशिका है, प्रस्तावना है, वह किन शब्दों से शुरू होती है? लोकतंत्रवादी भारत से होती है कि लोक गणराज्य से होती है कि लोक प्रभुसत्ता से होती है कि हम भारत के लोक से होती है। तो दोस्तों आपको पता है कि भारत के संविधान की प्रस्तावना जो शुरू होती है, प्रेम्बल जिसे कहते हैं, हम भारत के लोग, भारत को संपूर्ण प्रभुत्व, ऐसे शुरू होती है। तो हमारा सही आंसर क्या हो जाएगा? हम भारत के लोग से। चलिए अगले प्रश्न की तरफ चलते हैं। अगला बहुत ही शानदार प्रश्न निकल कर बार बार कॉम्पिटेटिव एग्जाम में पूछा जाता है कि भारत को गणतंत्र क्यों कहा जाता है? प्रश्न है भारत को गणतंत्र क्यों कहा जाता है? तो उसके चार विकल्प हैं। इसकी विधानमंडलों की अधिकतम संख्या जनता द्वारा प्रत्यक्ष चुनी जा, ये सुनी ना हो के क्या हो जाएगा दोस्तों? चुनी हो जाएगा, चुनी जाती है। या राज्यों का एक संघ है, या राज्यों का एक संघ है, भारतीय नागरिक मूलभूत अधिकारों का उपयोग करती है, या हो जाएगा कि यह राज्य का प्रमुख निर्धारित अवधि के लिए उचित होता है। तो जानते हैं दोस्तों कि भारत में जो चुनाव होता है वह निर्धारित अवधि के लिए होता है। अधिकतम जो चुनाव होते हैं भारत के निश्चित पाँच वर्षों के लिए होते हैं। तो आपका सही उत्तर क्या हो जाएगा? Option number D. Option number क्या हो जाएगा? डी। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला प्रश्न है दोस्तों कि भारत है एक, भारत है एक क्या है? धर्मनिरपेक्ष राज्य राष्ट्र है, हिंदू राष्ट्र है, हिंदू मुस्लिम राष्ट्र है या इनमें से कोई नहीं। दोस्तों हमारे संविधान में लिखा गया कि भारत एक धर्मनिरपेक्ष राष्ट्र है, तो हमारा ऑप्शन ए क्या हो जाएगा? एकदम सही आंसर हो जाएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं।
अगले प्रश्न पे, अगला प्रश्न है दोस्तों कि धर्मनिरपेक्षता का अर्थ है, धर्मनिरपेक्षता का क्या अर्थ है? चार विकल्प आपके सामने है। राज्य सरकार सभी धर्म के खिलाफ है, राज्य सरकार द्वारा एक धर्म को स्वीकार किया गया है, राज्य सरकार द्वारा किसी धर्म को स्वीकार नहीं करना है, या उनमें से उपरोक्त में से कोई नहीं। तो धर्मनिरपेक्षता का अर्थ होता है दोस्तों कि राज्य सरकार द्वारा किसी धर्म को स्वीकार नहीं करना, राज्य सरकार किसी भी धर्म को स्वीकार नहीं करती है। चलिए आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। अगला प्रश्न है दोस्तों कि भारत एक धर्मनिरपेक्ष राज्य है, इसका मतलब है कि भारतीय राज्य, यानी कि कह रहा है भारत एक धर्मनिरपेक्ष राज्य है, इसका क्या मतलब है कि भारतीय राज्य क्या है? धर्म विरोधी नागरिकों का समर्थन करता है, कि बहुसंख्यक समुदाय के धर्म का समर्थन करता है, अल्पसंख्यक समुदाय के धर्म का समर्थन करता है, या किस, किसी निश्चित धर्म का समर्थन नहीं करता है। तो दोस्तों आप सभी लोग जानते हैं धर्मनिरपेक्ष का अर्थ है कि भारत जो है किसी धर्म का समर्थन नहीं करता है, तो यानी ऑप्शन डी क्या हो जाएगा, एकदम सही आंसर हो जाएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं। गणतंत्र होता है, गणतंत्र का क्या अर्थ होता है, इसका आंसर आपको देना है। चार विकल्प आपके सामने हैं। केवल एक लोकतांत्रिक राज्य है, अध्यक्षीय पद्धति शासन कला वाला राज्य है, संसदीय पद्धति शासन वाला राज्य है, कि जहाँ राज्य जहाँ पर अध्यक्ष वंशानुगत रूप से ना हो। तो गणतंत्र का अर्थ होता है दोस्तों कि जो अध्यक्ष जो चुनाव होता है वंशानुगत नहीं होता, एक निश्चित समय के लिए चुनाव किया जाता है, उसके बाद पुनः अपने प्रधानमंत्री, राष्ट्रपति, मुख्यमंत्री जो भी हैं सबका चुनाव निश्चित समय पर वह वंशानुगत नहीं होता है। तो आपका ऑप्शन क्या हो जाएगा, ऑप्शन डी एकदम सही आंसर हो जाएगा। चलिए दोस्तों आगे बढ़ते हैं। अगला प्रश्न है हमारा कि निम्नलिखित में से वे दो शब्द कौन से हैं जिनका समावेशन बयालीसवें संशोधन द्वारा संविधान की उद्देशिका में किया गया था। चार विकल्प आपके सामने, धर्मनिरपेक्ष लोकतांत्रिक, प्रभुत्व संपन्न लोकतांत्रिक, समाजवादी धर्मनिरपेक्ष या धर्मनिरपेक्ष गणतंत्र। तो हाँ दोस्तों हमारा सही आंसर हो जाएगा option number C, option number C एकदम राइट आंसर। चलिए आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। अगला प्रश्न है दोस्तों कि भारतीय संविधान की प्रस्तावना में भारत को किस रूप में घोषित किया गया है। जो भारत के संविधान की प्रस्तावना है उसमें भारत को किस रूप में घोषित किया गया है। चार विकल्प आपके सामने हैं। एक सार्वभौम प्रजातांत्रिक गणराज्य है, एक समाजवादी प्रजातांत्रिक गणराज्य है, एक प्रभुत्व संपन्न समाजवादी धर्म प्रजातांत्रिक गणराज्य है, या इनमें से कोई नहीं। तो दोस्तों हमारा सही विकल्प हो जाएगा option number C, option number C. चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला प्रश्न है, अगला प्रश्न दोस्तों ये है कि भारत एक गणतंत्र है, इसका क्या अर्थ है। भारत एक गणतंत्र है, इसका क्या अर्थ है। तो चार विकल्प हैं। सभी मामलों में अंतिम अधिकार जनता के पास है, सभी मामलों में अंतिम अधिकार जनता के पास नहीं है, भारत में संसदीय शासन व्यवस्था है, भारत में वंशानुगत शासक नहीं है, भारत राज्यों का एक संघ है। तो भारत में वंशानुगत शासक नहीं है। भारत में जो है निश्चित अवधि के लिए चुनाव किया जाता है, उसके बाद वहाँ पे शासक चुने जाते हैं। चलिए अगले प्रश्न की तरफ। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा शब्द भारत के संविधान की उद्देशिका में नहीं है? समाजवादी, पंथ निरपेक्ष, प्रभुत्व संपन्न, लोक कल्याण। तो दोस्तों आप जानते हैं समाजवादी भी है, पंथ निरपेक्ष भी है, प्रभुत्व संपन्न भी नहीं है, लोक कल्याण नहीं है। तो हमारा राइट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर डी। चलिए अगले प्रश्न की तरफ चलते हैं। अगला प्रश्न है दोस्तों कि कल्याणकारी राज्य का उद्देश्य है। कल्याणकारी राज्य का क्या उद्देश्य है? चार विकल्प आपके सामने हैं। पहला विकल्प अधिकतम संख्या का अधिकतम कल्याण सुनिश्चित करना, कमजोर वर्गों के कल्याण का प्रबंध करना, सभी नागरिकों को स्वास्थ्य सुविधाएँ प्रदान करना, उपयुक्त में से कोई नहीं। तो हमारा राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, कमजोर वर्ग के कल्याण का प्रबंध करना, यही कल्याणकारी राज्य का क्या है, उद्देश्य है। बहुत ही शानदार दोस्तों, आपको वीडियो यदि अच्छी लग रही हो तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। चलिए आगे बढ़ते हैं। भारत को एक गणराज्य मुख्य रूप से माना जाता है क्योंकि, कह रहा है कि भारत को एक गणराज्य मुख्य रूप से माना जाता है क्योंकि कि राज्य अध्यक्ष का चुनाव होता है, उसे पंद्रह अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस स्वतंत्रता मिली, उसका अपना लिखित संविधान है, उसकी सरकार संसदीय प्रणाली के अनुसार है। तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, राज्य अध्यक्ष का चुनाव, राज्य अध्यक्ष का जो हम लोग चुनाव द्वारा उसका क्या करते हैं, निर्धारण करते हैं, इसलिए क्या है भारत को गणराज्य मुख्य रूप से कहा जाता है। चाहे प्रधानमंत्री हो, राष्ट्रपति हो, मुख्यमंत्री हो, सबका क्या होता है, चुनाव द्वारा चुनाव के द्वारा निश्चित किया जाता है। तो ऑप्शन नंबर ए क्या हो जाएगा दोस्तों, एकदम सही माना जाएगा। चलिए अगले प्रश्न की तरफ चलते हैं कि भारतीय संविधान की प्रस्तावना के सिलसिले में निम्नलिखित में से कौन सा क्रम एकदम सही है। भारतीय संविधान की प्रस्तावना, इसके लिए दोस्तों आपको संविधान की प्रस्तावना जानना अति आवश्यक है। तो इसका सही आंसर जो हो जाएगा ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा, डी, सार्वभौम सत्ता संपन्न, समाजवादी, धर्मनिरपेक्ष, जनवादी गणतंत्र। ये क्या है, एकदम क्रम से है दोस्तों। चलिए अगले प्रश्न की तरफ चलते हैं। अगला प्रश्न है दोस्तों, संविधान की प्रस्तावना में प्रयुक्त शब्द सेकुलर का क्या अर्थ है? सेकुलर जो संविधान की प्रस्तावना में प्रयुक्त है उसका क्या अर्थ है? तो है सभी नागरिकों को धर्म एवं उपासना की स्वतंत्रता, एकेश्वरवाद, बहुदेववाद या सभी धर्मों की अस्वीकृति। तो इसका सही अर्थ हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन नंबर ए, सभी नागरिकों को धर्म एवं उपासना की स्वतंत्रता है कि आप किसी भी धर्म को स्वीकार कर सकते हैं या बिना किसी धर्म को ही रह सकते हैं। यही सेकुलर का क्या होता है, अर्थ है। चलिए अगले प्रश्न की तरफ चलते हैं। अगला प्रश्न है दोस्तों कि शब्द धर्मनिरपेक्ष भारत के संविधान की प्रस्तावना में जोड़ा गया था, इसके विषय में निम्नलिखित कथनों में से कौन सही है? तो देखते हैं, या वर्ष उन्नीस सौ छिहत्तर में जोड़ा गया, या चौवालीसवें संविधान संशोधन द्वारा जोड़ा गया, या बयालीसवें संविधान संशोधन जोड़ा, या मूल प्रस्तावना में एक यहाँ से है ऑप्शन नंबर इसको डी बना लीजिएगा, या मूल प्रस्तावना में था, ये ऑप्शन नंबर डी और सी हो जाएगा, या बयालीसवें संशोधन द्वारा जोड़ा गया था। तो दोस्तों आपको पता है कि ये उन्नीस सौ छिहत्तर में बयालीसवें संविधान संशोधन द्वारा जोड़ा गया था। तो इसमें ए और सी क्या हो जाएगा, दोनों हो जाएगा। तो इसमें दिया भी गया है कि उत्तर निम्नलिखित कूट से चुनिए, तो हमारा क्या हो जाएगा ऑप्शन नंबर ये जो दो है इसमें वही क्या हो जाएगा, एकदम सही आंसर हो जाएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं दोस्तों, अगला प्रश्न है कि भारतीय संविधान की प्रस्तावना पर किस क्रांति का प्रभाव नहीं झलकता है? बहुत ही शानदार प्रश्न है दोस्तों, बार बार कॉम्पिटेटिव एग्जाम में पूछा जाता है। तो फ्रांसीसी क्रांति जो सत्रह सौ नवासी में हुई थी उस पर एकदम साफ साफ प्रभाव झलकता है। अमेरिकी क्रांति सत्रह सौ छिहत्तर में हुई थी, उस पर भी प्रभाव है। बोल्शेविक क्रांति 1917 में हुई थी, इसका भी प्रभाव है। लेकिन चीन की क्रांति का भारत की प्रस्तावना पर कोई प्रभाव नहीं है। तो ऑप्शन नंबर डी क्या हो जाएगा, एकदम सही आंसर हो जाएगा। चलिए अगले प्रश्न की तरफ चलते हैं। भारत के अंतर्गत, संविधान के अंतर्गत भारतीय लोकतंत्र के आदर्शों को हम कहाँ देख सकते हैं? तो दोस्तों ये एकदम बहुत ही आसान सा प्रश्न है, इसको हम कहाँ देख सकते हैं? भारत की संविधान की प्रस्तावना में देख सकते हैं। चलिए अगले प्रश्न की तरफ। अगला प्रश्न है, बयालीसवें संविधान संशोधन अधिनियम उन्नीस सौ छिहत्तर द्वारा प्रस्तावना में किस शब्द को नहीं जोड़ा गया था? धर्मनिरपेक्ष को जोड़ा गया है, समाजवादी को जोड़ा गया है, गुट निरपेक्ष शब्द को नहीं जोड़ा गया है। तो ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा? सी सही, एकता और अखंडता भी जोड़ा गया है। तो आपका सही उत्तर क्या हो जाएगा? Option number C. चलिए अगले प्रश्न पे चलते हैं। अगला प्रश्न है दोस्तों कि भारतीय संविधान की प्रस्तावना के बारे में कौन सा कथन सही है? तो देखिए, समाजवादी धर्मनिरपेक्ष शब्द 1950 में लागू संविधान का अंग थे, नहीं दोस्तों एकदम गलत। उक्त शब्द उन्नीस सौ छिहत्तर, उन्नीस सौ छिहत्तर में संशोधन द्वारा जोड़े गए, हाँ एकदम यही क्या हो जाएगा, आपका सही आंसर हो जाएगा। ऑप्शन नंबर भी क्या माना जाएगा, इसका सही कथन है, क्योंकि इसमें उक्त उन्नीस सौ पचासी से कोई मतलब नहीं, उक्त संविधान प्रस्तावना का अंग नहीं है, ये भी क्या हो जाएगा, गलत हो जाएगा। चलिए अगले प्रश्न की तरफ चलते हैं। अगला प्रश्न है दोस्तों कि भारतीय संविधान की प्रस्तावना के अनुसार भारत के शासन की सर्वोच्च सत्ता किसमें निहित है? तो आप सभी लोग जानते हैं भारतीय शासन की जो सर्वोच्च, सर्वोच्च सत्ता है वह है जनता में निहित है दोस्तों। किसमें निहित है? जनता में। चलिए अगले प्रश्न की तरफ, बहुत ही आसान सा और कई बार पूछा गया है कि भारतीय संविधान की प्रस्तावना में भारत देश का कौन सा नाम उल्लिखित है? तो भारत देश का नाम है भारत और इंडिया। चलिए अगले प्रश्न की तरफ चलते हैं। भारत की संप्रभुता किसमें निहित है? प्रश्न का उत्तर चार विकल्प, भारतीय संसद में, राष्ट्रपति में, प्रधानमंत्री में या भारत की जनता में। तो इसका सही उत्तर हो जाएगा भारत की जनता में। आगे बढ़ते हैं। तो दोस्तों आज की वीडियो में इतना ही। यदि वीडियो अच्छा लगे तो लाइक, सब्सक्राइब और शेयर करना ना भूलें। जय हिंद दोस्तों, धन्यवाद।